हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sahi Gaadi चैनल पर। मैं हूं श्रृंगार और आज आपके सामने मैं लेकर आया हूं comparison XUV700 और alcazar का। तो दोस्तों दोनों ही गाड़ियां हाल ही में लॉन्च हुई और दोनों जब भी लॉन्च हुई थी अपने साथ कुछ नए features लेकर के आई है। जितने features alcazar ने लाए थे उससे शायद कुछ ज़्यादा ही features XUV700 लेकर के आई है। तो इन दोनों को कंपेयर करके देखते हैं कि अगर आप लेने जाएंगे तो कौन सी गाड़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपके लिए होगी। वैसे वैल्यू फॉर मनी कहना दोनों गाड़ियों के लिए बे, बेमानी है, क्योंकि दोनों गाड़ियां जितना भी पैसे आप देंगे उतने पे तो खरा ज़रूर उतरने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं दोनों गाड़ियों के comparison से, performance से कि क्या performance के लिए आपको चीज़ें मिलती हैं, ताकि आपको धीरे धीरे सब कुछ समझ आने लगे। दोस्तों अगर सब्सक्राइब नहीं किया है ना अभी तक चैनल तो फटाफट जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना तो बनता है यार। तो सबसे पहले दोस्तों दोनों गाड़ियों के engine ऑप्शंस बता दूं। जो alcazar गाड़ी है जो Hyundai की तरफ से आ रही है, यहाँ पर आपको दो engine ऑप्शन दिए गए थे, एक 1.5 लीटर का CRDI diesel engine या फिर आप ले सकते हैं 2.0 लीटर का MPI petrol engine. दोनों की power performance थोड़ी सी अलग है, बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी। अगर आप डीजल engine की बात करेंगे दोस्तों 115 PS की power और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको मिल पाता था। अगर आप पेट्रोल engine पर जाते हैं तो ये आपको थोड़ा अच्छा power यानी 159 PS का power निकालकर और 191 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल कर देता था। मतलब कि गाड़ी जिस price रेंज से शुरू हो रही लगभग 16 लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस रखा गया है, लगभग 17-18 लाख रुपए में आप खरीदेंगे इस गाड़ी को। वहां पर आपको power performance एक सेवन सीटर व्हीकल के हिसाब से ठीक ठाक सी मिलने वाली है, एक एसयूवी के लायक नहीं मिलने वाली, लेकिन power ठीक ठाक सी जरूर मिलने वाली, जो एक्सेलरेशन है वो अच्छा खासा मिलेगा। वहीं अगर बात करते हैं XUV700 की, जो कि महिंद्रा की तरफ से आ रही है, दोस्तों बहुत कम प्राइस में बहुत ज्यादा दे दिया ऐसा लगता है। यहाँ पर आपको दो engine मिलते हैं, एक एम हॉक डीजल engine या फिर एम स्टालियन पेट्रोल engine आता है। अब डीजल engine की बात करेंगे तो 185 PS की power प्लस 420 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप टॉप एंड वेरिएंट्स लेते हैं, अगर आप मिड वेरिएंट्स लेते हैं या छोटे वेरिएंट्स लेते हैं तो उनमें आपको थोड़ा सा डीजल engine कमजोर लगेगा। 155 PS की power मिलेगी और 360 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। लेकिन दोस्तों फिर भी ये टॉर्क एंड power बहुत ज़्यादा है alcazar के मुकाबले। अगर आप पेट्रोल engine लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बड़ी खुशी मिलने वाली, क्योंकि 200 PS की power यानी 198 या 195 BHP प्लस 380 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जा रहा है दोस्तों। तो ये engine जो पेट्रोल का है ये मुझे खासा पसंद आया, जो आपको एक एसयूवी के लेवल का टॉर्क एंड power प्रोवाइड कर रहा है। तो दोस्तों इन दोनों गाड़ियों में अगर performance की बात करें, XUV700 बहुत ज़्यादा बेटर निकल कर आएगी alcazar के मुकाबले। लेकिन अभी यहाँ पर खत्म नहीं हुआ है, काफ़ी सारी चीज़ें और भी है जिन पर देखना बाकी है, जहां पर हो सकता है alcazar आगे निकले, हो सकता है आगे निकले XUV700। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर बात कराई दोस्तों engine की, तो मैं आपको चलिए कुछ और features बता देता हूँ, जैसे कि ड्राइविंग मोड के साथ तो सभी गाड़ियां आती है, alcazar में भी मौजूद है, लेकिन XUV700 जो है वो कुछ नए ड्राइविंग मोड्स के साथ आ रही है। एक तो जिप जैप जूम दिया हुआ है कंपनी ने, लेकिन आपको कस्टम का ऑप्शन भी दिया है। अपना ड्राइविंग मोड आप खुद बना सकते हैं, आप कैसे गाड़ी को चलाना चाहते हैं। तो ये भी कुछ नया फीचर XUV 700 के साथ महिंद्रा ने ट्राई किया है। खैर बात करते हैं दोस्तों, performance की बात हो गई, Design भी खासा मायने रखता है। देखिए अगर आप एक गाड़ी लेने जा रहे हैं एसयूवी तो सबसे पहली चीज़ होती है performance कैसी है, वो तो मैंने आपको बता दी, लेकिन Design देखना भी जरूरी है। गाड़ी अगर दिख बद्दी रही है तो फिर मतलब नहीं होता है। तो Design की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर alcazar की बात करेंगे, यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन का चीज़ है वो एलॉय है या फिर इसकी डार्क डार्क ग्रे जो ग्रिल आ रही है वो है। अब ये दोनों चीज़ें ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। गाड़ी के ऊपर जो ग्रिल है वो एक अलग ही सिल्वर ग्रे वाला सिस्टम है, बहुत बढ़िया सा नज़र आता है। ट्रायो बीम हेडलैम्प जो यूज़ किए गए हैं वो गाड़ी को एक अलग और प्रीमियम सा लुक दे रहे हैं। साथ ही आते हैं एलईडी फॉग लैंप्स, तो दिखने में गाड़ी बढ़िया सी लगती है। अगर साइड प्रोफाइल भी देखी जाए तो सेवन सीटर वाला फील आपको जरूर आएगा, थोड़ा सा क्रेटा स्ट्रेच आप ऐसा कह सकते हैं, बट काफ़ी ज़्यादा अंतर उनमें मिल जाता है। बात करें अगर XUV 700 की, सबसे पहली बात डायमंड का अलॉय व्हील्स मिले हुए हैं जो कि अच्छे तो लगते ही लगते हैं। साथ में एलईडी डीआरएल और क्लियर व्यू मिरर आपको गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। इसके बाद अगर आप इसका इंडिकेटर चालू करके देखेंगे दोस्तों तो गाड़ी के इंडिकेटर जो है सिक्वेंशियल चलते हैं, वो कि थोड़े से प्रीमियमनेस गाड़ी को प्रोवाइड करते हैं। साथ ही जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन की चीज़ है वो है इसका नया लोगो, जो कि ट्विन पीक लोगो है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा नजर आता है। बाकी गाड़ी में अगर आप साइड प्रोफाइल से बात करें तो एक चीज़ चेंज नजर आएगी आपको, यहाँ पर डोर हैंडल्स दिखाई नहीं देंगे, दिखाई नहीं देंगे इन द सेंस अगर आप ज़्यादा क्लियरली देखना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा फोकस करके देखते हैं तो दिखाई देते हैं कि भाई वो तो छुपे हुए हैं, उसके बाद अगर आपको एक बटन दबानी होगी तब वो बाहर निकल कर आते हैं। ये काफ़ी अच्छा फीचर कुछ नया लेकर के Mahindra XUV 700 आया है। अब दोस्तों जो मेन चीज़ है, अभी देखिए performance हो गई, Design हो गई, अब बात आती है technology की, जहां पर गाड़ियां लोग छोड़ देते हैं या गाड़ी चूज करते हैं, क्योंकि technology आजकल इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि गाड़ी में ये भी फीचर चाहिए, वो भी चाहिए, फलाना भी चाहिए। क्या क्या features हैं। सबसे पहले alcazar के features गिनाता हूँ, फिर गिनाता हूँ आपको XUV 700 के features. तो alcazar में क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली बात दोस्तों इसमें है एडवांस्ड ब्लू लिंक OTA। अभी तक आप ब्लू लिंक चलाया करते थे जो कि आप वेन्यू में चेक किया होगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा एडवांस कर दिया गया है, OTA कर दिया गया है। साथ ही दोस्तों इस गाड़ी में आपको अगर आप टॉप वेरिएंट मिड वेरिएंट लेते हैं तो आपको सेकंड रो में भी वायरलेस चार्जिंग दी गई है। बेसिक वेरिएंट में अवेलेबल नहीं है, लेकिन वायरलेस चार्जिंग जो है पीछे भी दी गई है। अब कितनी ज़रूरत आपको पड़ती है उस पर डिपेंड करता है कि वायरलेस चार्जिंग क्या एक फैक्टर हो सकता है कि गाड़ी खरीदी जाए या नहीं खरीदी जाए, फिर भी दिया है तो फीचर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। साथ ही दोस्तों गाड़ी के अंदर जो है म्यूजिक सिस्टम को अच्छा बनाने के लिए Hyundai हमेशा बोस के स्पीकर्स यूज करता है। यहाँ पर भी बोस की तरफ से आने वाले साउंड स्पीकर्स यूज किए गए हैं जो कि आठ लगाए गए हैं गाड़ी के अंदर। तो ट्विटर प्लस स्पीकर्स का ये कॉम्बिनेशन है और बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी आपको मिल जाती है। गाड़ी में इलेक्ट्रोक्रोमिक मिरर्स लगाए गए हैं और जो खास बात है वो है सराउंड व्यू मिरर और पैडल शिफ्टर्स गाड़ी के अंदर मौजूद है। तो ये सब चीजें लेकर के आती है Hyundai। इसमें कुछ नया आपको फीलिंग नहीं आता, सिर्फ मैं कहूंगा कि जो सेकंड रो में चार्जिंग वायरलेस चार्जिंग दी जा रही है वो कुछ नया है, हालांकि वो उतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं मुझे लगता है। खैर मेरे फ़ोन में वायरलेस चार्जिंग नहीं है शायद इसलिए भी।
बात करते हैं XUV700 की, तो यहाँ पर दोस्तों जो है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम लगा हुआ है, जिसमें आपको बहुत सारी चीजें मिलती है। पहली बात अडॉप्टिव क्रूज कंट्रोल, जो कि दोस्तों इस बजट में ले पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि मिलता ही नहीं है, आपको बहुत महंगी गाड़ी खरीदनी पड़ती है तब अडॉप्टिव क्रूज कंट्रोल तक आप पहुंच पाते हैं। हाई बीम असिस्ट भी इस गाड़ी के अंदर मौजूद है, मतलब कि इसका देखिए सीधा सा मतलब क्या है हाई बीम असिस्ट का, कि जब आप गाड़ी चला रहे हैं, अब होता है कि हम लोग जो है हाई बीम पर गाड़ी चलाते होते हैं क्योंकि भाई ज़रूरत होती है, लेकिन उसी समय कोई दूसरी गाड़ी सामने से आ रही है तो आपकी गाड़ी खुद डिटेक्ट करेगी कि सामने से कोई गाड़ी आ रही है और वो हाई बीम को लो बीम में कन्वर्ट कर देगी ताकि सामने वाले को प्रॉब्लम ना हो। तो सेफ्टी के लिहाज से भी काफी अच्छा फीचर है और technology तो आप देख ही रहे हैं। अगला दोस्तों ये फीचर है कि आ, कई बार ऐसा होता है कि ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है या फिर हम थोड़े दूसरे ध्यान में रहते हैं और जो ट्रैफिक साइंस होते हैं उन पर नजर डालना भूल जाते हैं, तो आपकी गाड़ी आपको ये करने नहीं देगी क्योंकि हमेशा ही ट्रैफिक साइंस पर उसकी नजर होगी और आपको उसके बारे में जरूर बताएगी। तो ट्रैफिक साइन डिटेक्शन भी गाड़ी के अंदर मौजूद है। साथ ही गाड़ी में dual HD super screen मिलता है जिसमें आप स्क्रीन कास्ट भी कर सकते हैं, मतलब अपने फोन का स्क्रीन भी वहां पर देख सकते हैं। गाड़ी के अंदर बारह सोनी के सराउंड थ्री sound system लगाए गए हैं जो कि आपको बहुत ही अच्छा फील कराएंगे जब आप गाने सुनेंगे गाड़ी के अंदर। मेरे ख्याल से जितनी भी गाड़ियां इस बजट में आती है सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ स्पीकर्स इस गाड़ी में आपको मिल रहे हैं। सबसे ज़्यादा अभी तक हमने JBL के देखे थे हैरियर में या सफारी में, अब इस गाड़ी में बारह दिए जा रहे हैं, तो आप सोच सकते हैं क्या चीज़ होगी। स्पीकर भी होंगे, ट्विटर्स भी होंगे, बढ़िया सा कॉम्बिनेशन। और तो इस गाड़ी के अंदर एड्रेनो एक्स कनेक्ट ऐप का इस्तेमाल किया गया है, मतलब आपकी गाड़ी को आप दूर से ही अपने फोन के थ्रू हैंडल कर सकते हैं। अब हैंडल में क्या क्या चीजें आपके हाथ में रहेंगी, पहली बात तो आप लॉक अनलॉक गाड़ी को कर सकेंगे, गाड़ी को लॉक अनलॉक तो सभी कर लेते हैं, लेकिन आप एसी भी ऑन ऑफ कर सकेंगे और गाड़ी को ट्रैक कर सकेंगे। तो ऐसे कुछ सारे Features आपको एड्रेनो एक्स में मिल जाते हैं। साथ ही गाड़ी में अलेक्सा है जो कि आपको सनरूफ खोलने में भी मदद करेगी। तो वैसे वॉइस असिस्टेंट के साथ जो है सनरूफ तो आप alcazar में भी खोल सकते हैं, लेकिन अलेक्सा का होना थोड़ा ज़्यादा इसे स्मार्ट बना देता है। और भी Features दोस्तों अभी खत्म नहीं हुए। इसके अलावा आपको जो है एक कंट्रोल नॉब मिल जाता है इंफोटेनमेंट सिस्टम को इजीली हैंडल करने के लिए, मतलब बार बार आपको स्क्रीन तक पहुंचने की ज़रूरत नहीं है, नॉब से आप काम चला सकते हैं। और एक मुझे फीचर तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया दोस्तों कि आप जब नेविगेट करते होते हैं तो बड़े स्क्रीन तक बार बार आपको मुंह घुमाने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली अपने जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसी में देख सकते हैं नेविगेशन, तो थोड़ा बहुत वहां पर जानकारी मिल जाएगी। अगर ज्यादा जानकारी की जरूरत है तो फिर बड़े स्क्रीन पे अपना फेस टिल्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों गाड़ी के अंदर मेमोरी सीट्स भी हैं, मतलब आप जिस पोजीशन में बैठते हैं, मान के चलिए आप भी चलाते हैं, आपका भाई भी चलाता है, तो दो लोगों के लिए, एक्चुअली तीन लोगों के लिए यहाँ पर मेमोरी सीट का ऑप्शन दिया गया है कि आप अपनी सीट की पोजीशन गाड़ी को याद करा दीजिए, पहले नंबर, दूसरे नंबर है, तीसरे नंबर, जिस भी नंबर पर है। फिर अगली बार अगर गाड़ी किसी भी पोजीशन में सीट रखती है, आप अपना नंबर दबाते हैं, गाड़ी आपके लिए आपकी पोजीशन में सीट को खुद ही लाकर रख देगी। तो ये काफी अच्छा फीचर है और इतने बजट में आ रहा है तो काफी बढ़िया बात है। और लास्ट में आती है दोस्तों इस गाड़ी की स्काई रूफ। हालांकि alcazar में भी स्काई रूफ मिलती है और alcazar में बेसिक वेरिएंट से लेकर टॉप वेरिएंट सभी में स्काई रूफ सनरूफ मिलती है। यहाँ पर स्काई रूफ इसलिए कहा जा रहा है XUV 700 में क्योंकि महिंद्रा का कहना है कि सेगमेंट में सबसे बड़ी सनरूफ है। सो ये है दोस्तों technology की बात, जहां पर हमने देखा कि कुछ ऐसे features जो कि इस बजट में ला पाना मुश्किल है वो Mahindra XUV 700 आपको प्रोवाइड कर रही है। अब बात करते हैं Safety की, कि Safety के लिए क्या कुछ ख्याल रखा गया है। अब दोनों ही गाड़ियां जो है दोस्तों, इनकी जो एंट्री लेवल गाड़ियां बोले या फिर कॉम्पैक्ट एसयूवीज बोले या एसयूवीज बोले, सभी गाड़ियों को अच्छी खासी Safety रेटिंग्स मिली हुई है। चाहे आप बात कर लें क्रेटा की, चाहे आप बात कर लें XUV 300 की, दोनों ने फाइव स्टार की ग्लोबल एनकेप रेटिंग लाई है। अभी बात करते हैं यहाँ पर Safety के लिए इन दोनों गाड़ियों में क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं। alcazar से शुरू करते हैं। सबसे पहला, गाड़ी के अंदर हिल असिस्ट कंट्रोल आपको दिया जाता है, तो रास्ते में घाट वगैरह पर चढ़ना है आपको तो काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाएगी। हालांकि ये जो फीचर है ये आपको एंट्री लेवल एसयूवीज में भी मिल जाएगा। गाड़ी में ESC मौजूद है, यानी कि electronic stability control, electronic stability management system भी है। साथ ही रियर डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और छह एयरबैग प्रोवाइड किए जा रहे हैं कंपनी की तरफ से। गाड़ी में TPMS यानी कि टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी मौजूद है। और एक खास बात दोस्तों, इस गाड़ी में ब्लाइंड व्यू मिरर्स है। इसका मतलब है कि आपको जो है ब्लाइंड स्पॉट नहीं बनेंगे गाड़ी के अंदर। लेकिन जब बात करेंगे XUV 700 की, 700 की, तो यहाँ पर क्या क्या Safety Features है वो देखते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, जो इनका मेन आकर्षण का केंद्र है वो है सेवन एयरबैग। ये सेवन एयरबैग प्रोवाइड करते हैं। गाड़ी में ESP है, गाड़ी में फ्रंट कोलिजन अलार्म भी है, मतलब सामने की कोई गाड़ी है वो टकराने वाली है आपके साथ तो आपकी गाड़ी आपको अलार्म कर देगी कि भाई रुक, रुक जा, गाड़ी रोक ले। या फिर अगर आप नहीं रोकते हैं तो इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम भी प्रोवाइड किया जा रहा है। मतलब एडाप्टिव क्रूज कंट्रोल तो एक नई चीज थी ही, साथ में इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम भी इस गाड़ी के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है। दोस्तों इस गाड़ी में बहुत सारी खास चीजें जैसे कि लेन कीप असिस्ट, मतलब आप लेन से भटक रहे हैं तो गाड़ी आपको वापस लेन में ला देगी, ये भी चीज दी गई है। स्मार्ट पायलट असिस्ट की मदद से आपको लेन में वापस लाया जाएगा। लेन कीप असिस्ट आपको जो है बताएगा कि यार आप लेन से भटक रहे हैं, और स्मार्ट पायलट असिस्ट जो है आपको वापस लेन में लेकर आएगा, मतलब खुद ही स्टीयरिंग को हैंडल करके आपको लेन में लेकर आएगा और लेन में चलने के लिए प्रोत्साहित करेगा ताकि पीछे वालों को परेशानी ना हो। और दोस्तों एक फीचर जिसके बाद जिसके बारे में आपने सुना ही होगा, ड्राइवर ड्रॉजीनेस डिटेक्शन है, यानी आप लगभग चार पाँच घंटे से गाड़ी चला रहे हैं और अब आपको आने लगी है नींद, तो गाड़ी ये चीज़ चेक कर लेगी कि आप सोने वाले हैं और आपको जगह देगी, या तो फिर गाड़ी बोलेगी कि गाड़ी रोक कर कहीं पर सो जाइए। तो ये चीज़ है कि आपको स्टीयरिंग पर वाइब्रेशंस महसूस हो सकते हैं, आपको अलार्म सुनने मिल सकता है। तो ये सारे Features लेकर के XUV 700 आ रही है दोस्तों। comparison में मेरे हिसाब से जो क्लियर विनर है वो XUV 700 है। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। प्राइस की बात आती है दोस्तों तो इन दोनों गाड़ियों का प्राइस जो है लगभग सेम है। इवन जब XUV 700 पर जाते हैं, फाइव सीटर वेरिएंट्स इसके बारह लाख रुपए से स्टार्ट हो रहे हैं, तो सेवन सीटर वेरिएंट्स आपको कैसे लग रहे हैं आप जरूर बताइएगा। आज के लिए फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।